तो चलिए बात करते हैं M C A T twenty cup जो खेला जाएगा, TW versus RST के बीच मुकाबला खेला जाए, काफ़ी बढ़िया मुकाबला हो सकता है। देखो कैप्टन वाइस की बात की जाए तो इस मैच में तीन से चार कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन होने वाले हैं। बस थोड़ा सा फोकस करोगे, एक अच्छा टीम आप खुद से भी क्रिएट कर लोगे। वैसे देखा जाए तो अभी टाइम ज़्यादा बेहतर नहीं चल रहा है, इस वजह से ज़्यादा मैच भी मैं कवर नहीं कर रहा हूँ। लेकिन इस मुकाबले में क्या करना, आप लोगों को जीएल एक से अधिक ज़्यादातर ज्वाइन करना है, जो मैं वीडियो में बताऊँगा। दूसरी बात है कि डेली जो आप इन्वेस्ट करते हो स्मॉल लीग में, उसका 25 परसेंट लगाना है, यानी चार कॉन्टेस्ट लगाते हो तो एक ही कॉन्टेस्ट स्मॉल लीग लगाना है, या फिर जो 100 कॉन्टेस्ट लगाते हैं तो 25 कॉन्टेस्ट लगाना है, यानी कि 25 परसेंट करना है। बस थोड़ा सा टाइम बेहतर आ जाए और बेहतर सब मैच आ जाए तो फिर हम लोग अच्छा खासा इन्वेस्ट कर सकते हैं, तो उसका इंतज़ार है। और वैसे देखा जाए तो मेरा एग्ज़ाम भी सत्ताईस से स्टार्ट होने वाला है, तो उसमें थोड़ा सा बिजी हूँ तो फुल फोकस नहीं कर पा रहा हूँ। तो दोस्तों चलिए इस मुकाबले को अगर यदि आप खेल रहे हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना। तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो दोस्तों जैसा कि आप हमारा इस प्रकार से वीडियो देखते होंगे, ये हो गया डिस्क्रिप्शन। इस डिस्क्रिप्शन में आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे नीचे यहाँ पर टेलीग्राम चैनल का लिंक यहाँ पर दिखाई दे देगा। इस ब्लू वाले पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे, क्लिक करते ही हमारे टेलीग्राम चैनल पे चले जाओगे, वहाँ पर रहेगा ज्वाइन, आपको ज्वाइन हो जाना है। वहाँ पर मिलेगी फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारी बातें जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी होता है और बहुत सारे लोग जीएल विन कर भी रहे हैं और मैंने कई बार फ्री में जीएल विन करवाया भी है। तो इस वजह से हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन कर लेना चाहिए। इनके अलावा कुछ जानकारी लेना हो तो इंस्टाग्राम पे भी मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई भी देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं तो उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक के जरिए ही जुड़ना है। तो दोस्तों बात यहाँ पर करेंगे दोनों टीमों के स्कोर कार्ड की। तो यहाँ पर देख सकते हो टी डब्ल्यू की टीम जो है अठहत्तर रन पे ऑल आउट हो गई थी। साले सदमन ने यहाँ पर अट्ठाईस रन की पारी खेली। सबसे बेहतर इनके टीम में कैप्टन वाइस देखा जाए तो साले सदमन है। दुर्भाग्य तरीका से हालांकि रन आउट हो गया, कमाल के गेंदबाजी के साथ साथ कमाल के बल्लेबाजी करते हैं तो काफ़ी बढ़िया ऑप्शन हो जाएंगे। इनके अलावा देखा जाए सुमित का भी रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है, करियर रिकॉर्ड देखोगे तो हालांकि यहाँ पर जीरो पे आउट हो गया। तो यहाँ पर दो प्लेयर मुझे ज़्यादा बेहतर लगते हैं। साफिक शरीफ की बात करें, इनका भी डोमेस्टिक रिकॉर्ड ठीक ठाक है। अब बात करें इनकी गेंदबाजी की तो एक चीज़ मैंने देखा इस सीरीज में विकेटें अधिक से अधिक गिर रही है। तो यहाँ पर खैर की बात की जाए, यहाँ पर इन्होंने तीन विकेट लिए, काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी किया। पहले गेंदबाजी करेंगे तो डेथ ओवर में यही डालने वाले हैं। अनिल ठाकुर पहला ही ओवर महंगा साबित हुआ, इसलिए ये आगे का ओवर नहीं किया, लेकिन इनका रिकॉर्ड देखो काफ़ी शानदार है। दो विकेटें, एक विकेटें, तीन विकेटें, इस तरह करके इन्होंने रिसेंट में विकेटें लिए हैं, तो थोड़ा सा नज़र डालना है। साले सदमन के बारे में मैंने बता दिया, कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन होना चाहिए।
मिचेल मासी की बात की जाए, इनका भी रिकॉर्ड डोमेस्टिक में बेहतर है, इन्हें भी चाहो तो कैप्टन वाइस दे सकते हो जीएल पे। ये आगे का भी ओवर ये अभी डालते, लेकिन वहाँ पर अठहत्तर रन पे ही ऑल आउट हो गया, तो ज़्यादा ओवर करने का मौका मिला नहीं, नहीं तो ये चार ओवर लगभग करते हैं। जे मुरैली की बात किया, ठीक ठाक गेंदबाज है, एवरेज गेंदबाज है, ट्राई करना चाहिए, लेकिन जीएल पे ट्राई करो, ज़्यादा बेहतर होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर दूसरे टीम का स्कोर कार्ड देखा जाए तो यहाँ पर ओपन यहाँ पर आए थे एस गोसावी की बात के, इनका रिकॉर्ड देखो, संतोष गोसावी का रिकॉर्ड काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। इनके अलावा अनिरुद्ध पमा राजू की बात करें, ये भी काफ़ी बढ़िया इनका भी करियर रिकॉर्ड है, तो दोनों का आपको बिल्कुल ट्राई करना चाहिए। अब देखो अनिमोल हाफिज़ की बात करें, ये इंटरनेशनल प्लेयर है, ये इंटरनेशनल मुकाबले भी कई सारे खेल रखे हैं, तो इस पर थोड़ा सा फोकस करना है। कैप्टन वाइस के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन यहाँ पर एस गोसावी होना चाहिए इनके टीम से। चार ओवर की गेंदबाजी करेंगे, साथ में ओपन आ रहे हैं, पचास रन की अच्छी पारी खेली। इनके अलावा इन्हें भी हाफिज़ को भी दे सकते हो, इंटरनेशनल प्लेयर है। इनके अलावा पीटर इसाक, देखो ये भी चार ओवर की गेंदबाजी कर रहे हैं, साथ में बल्लेबाजी चार नंबर पे आ रहे हैं, तो ये भी कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन है। चंदन कुमार काफ़ी बढ़िया है, अगर यदि आर एस टी की टीम वन साइडेड विन करती है तो हो सकता है इनका बल्लेबाजी ना भी आए, लेकिन बल्लेबाजी आएगा तो काफ़ी बढ़िया ये बल्लेबाजी कर लेता है, साथ में पार्ट टाइम गेंदबाजी करता है, लेकिन गेंदबाजी के चांस काफ़ी कम है। हसनत निसार की बात करें, देखो इनका अंडर नाइनटीन जो चल रहा था ये इस देश का, तो उसमें ये काफ़ी बढ़िया ये प्रदर्शन कर रहे थे, तो थोड़ा सा इस पे नज़र डालना है। हसनत निसार के बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी कमाल के करते हैं, कैप्टन वाइस इन्हें आप बेहिचक दे सकते हो, काफ़ी बढ़िया ये गेंदबाज और बल्लेबाज है। सुब्रमण्यम की बात किया, देखो यहाँ पर इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक है, गेंदबाजी ज़्यादातर बेहतर करता है, बल्लेबाजी उतना खास नहीं कर पाता है, तो पार्ट टाइम आपको गेंदबाजी भी करते हुए नज़र आ सकते हैं, थोड़ा सा इस पर भी आपको नज़र डाल लेना चाहिए। गेंदबाजी देखोगे तो कमाल की गेंदबाजी क्या है। गोसावी की बात किया, एक विकेट लेके भी वर्गेस ने यहाँ पर दो ओवर डाले, हालांकि महंगा साबित हो गया, चार ओवर करने वाले ये गेंदबाज है। सुब्रमण्यम ने उनका दो ओवर करके यहाँ पर दिखाया। हसनत निसार ने तीन विकेटें ले गए, पी इसाक दो विकेटें ले गए थे। इनके अलावा सारी की बात की जाए दो विकेटें इन्होंने भी ले गए थे, तो ठीक ठाक रिकॉर्ड है, इन लोगों को ट्राई करना चाहिए। तो चलिए देखते हैं कॉम्बिनेशन क्या बन रहा है। तो दोस्तों अगर यदि इससे पहले हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ। इनके अलावे बहुत सारे अपडेट जो आता है, जो अभी फ्री में टी शर्ट अपडेट चल रहा है वो भी मैं दे रहा हूँ, तो इस वजह से हमारे चैनल को आपको बिल्कुल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। मैंने विकेट कीपर में यहाँ हाफिज़ को पिक किया हूँ, तो सीधा तर हमारा टीम आप देख सकते हो।
तो दोस्तों इसमें आपको करना क्या क्या चेंज कर सकते हो। यहाँ पर देखो एक यहाँ पर गेंदबाज काफ़ी बढ़िया गेंदबाज यहाँ पर मिस हो रहा है, अनिल कुमार ठाकुर की बात किया, काफ़ी बढ़िया रिकॉर्ड है। तो अब इनको किनके जगह ट्राई करना चाहिए, साइमल की जगह चाहो तो ट्राई कर सकते हो, लेकिन इनका भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है। तो यहाँ पर एक ठाकुर को ट्राई करना चाहिए। इनके अलावे यहाँ पर देखा जाए तो जे मुरली जीएल पे ट्राई करना, रिस्की जीएल पे। इनके अलावे यहाँ पर देखा जाए अगर यदि आपको लगता है कि एक एक्स्ट्रा गेंदबाज ले लेना चाहिए तो यहाँ पर सी कुमार को ड्रॉप करके यहाँ पर आपको एक एक्स्ट्रा गेंदबाज सुब्रमण्यम के रूप में ले सकते हैं। पार्ट टाइम गेंदबाजी करते हैं, फिलहाल के लिए सेफ ऑप्शन यहाँ पर ये आपको दिखाई दे रहा है, तो इस पर थोड़ा सा फोकस करना चाहिए। और देखो कैप्टन वाइस अगर सेफ और सटीक के तौर पे बोला जाए तो यहाँ पर कैप्टन एस सदमौल, यहाँ पर कैप्टन और वॉइस एस गोस्वामी होना चाहिए। तो दोस्तों फिलहाल के लिए हमारा ये टीम है, इस पर जो भी चेंज होगा आपको अपडेट, जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा अपने Telegram channel domestic playing 11 पे। तो दोस्तों फिलहाल के लिए मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ।